जय हिंद दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी का अपना चैनल UK tutorial में। आज हम लोग घटना चक्र का सीरीज शुरू कर रहे हैं और हमने बुक लिया है पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, और इस बुक में जितने भी क्वेश्चन दिए हुए हैं उसको हम लोग बारी बारी से कवर करेंगे। और अन्य जो बुकें जो घटना चक्र की आती है दोस्तों, जैसे राज व्यवस्था, इतिहास, भूगोल, सामान्य विज्ञान, उसको भी हम बारी बारी से कवर कराएंगे। लेकिन ये थोड़ा सा पतला है तो जल्दी से हो जाएगा ख़त्म, इसलिए पहले इसी को कराते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, पर्यावरण टॉपिक है और पर्यावरण से पहला प्रश्न है कि पर्यावरण से अभिप्राय है। तो ऑप्शन ए कहता है कि भूमि, जल, वायु, पौधे एवं पशुओं की प्राकृतिक दुनिया जो इनके चारों ओर अस्तित्व में है। बी कहता है कि उन संपूर्ण दशाओं का योग जो व्यक्ति को एक समय बिंदु पर घेरे हुए होती है। और सी कहता है कि भौतिक, जैवीय और सांस्कृतिक तत्वों के अंतःक्रियात्मक व्यवस्था जो अंतः संबंधित होते हैं। और डी कहता है उपरोक्त सभी। तो पर्यावरण से अभिप्राय जो होगा दोस्तों, इसमें उपरोक्त सभी आंसर हो जाएगा। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा। व्याख्या में कहता है कि पृथ्वी पर पाए जाने वाले भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे, जीव जंतुओं का समूह जो हमारे चारों ओर हैं, सामूहिक रूप से पर्यावरण कहलाते हैं। यानी कि जितने भी हम लोग बोलते हैं कि परि प्लस आवरण, यानी कि हमारे आसपास के जितने भी आवरण है वो सभी पर्यावरण है। इसी में आता है भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे, जीव जंतु सभी। इसी में कहा गया दोस्तों कि पर्यावरण के अजैविक और जैविक संगठन आपस में अंतर्क्रिया भी करते हैं, यानी आपस में देखें तो एक दूसरे से क्रिया भी करते हैं, एक दूसरे को खाता है, दूसरे को करता है, दूसरे को विघटन करता है। तो एक जैविक अजैविक दोनों में क्रिया होती रहती है। यह संपूर्ण प्रक्रिया एक तंत्र के रूप में संचालित होती है जिसे पारिस्थितिकी तंत्र के रूप में परिभाषित किया जाता है। आगे है कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अनुसार पर्यावरण किसी जीव के चारों तरफ घिरे भौतिक और जैविक दशा और उनकी अंतःक्रिया को सम्मिलित करते हैं। यानी कि उन्नीस सौ छियासी जो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम बना था उसमें साफ कहा गया कि पर्यावरण जो है वो किसी जीव के चारों तरफ घिरे भौतिक और जैविक दोनों दशाओं के अंतःक्रिया को सम्मिलित किया जाता है इसमें। तो ये सब पर्यावरण के परिभाषा हैं जो काफ़ी आसान है, आप लोग जानते होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि पर्यावरण किससे बनता है। ऑप्शन ए कहता है कि जैविक घटकों से, ऑप्शन बी कहता है भू आकृतिक घटकों से, ऑप्शन सी कहता है अजैविक घटकों से, ऑप्शन डी कहता है उपरोक्त सभी से। तो यहाँ हो जाएगा पर्यावरण किससे बनता है, तो उपरोक्त सभी हो जाएगा आंसर, यानी कि जैविक घटकों से, भू आकृतिक घटकों से और अजैव घटकों से। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। व्याख्या में कहता है कि पर्यावरण एक अविभाज्य समष्टि है तथा जैविक एवं अजैविक तत्व वाले पारस्परिक क्रियाशील तंत्रों से इसकी रचना होती है। पर्यावरण के तीन घटक होते हैं, कौन कौन है? भौतिक या अजैविक संगठक यानी कि स्थल, वायु और जल, और एक हो गया आपका जैविक संगठक। जैविक संगठक में आएगा दोस्तों पादप, मनुष्य, जंतु, सूक्ष्मजीव, यानी जितने भी जैविक चीज़ें हैं।
इसके बाद हो जाएगा ऊर्जा संगठक। ऊर्जा संगठन में कहा जाता है सौर्य ऊर्जा यानी सौर ऊर्जा और भूतापीय ऊर्जा यानी भूमि से जो ऊर्जा मिलती है, ये हो जाए आपका। तो आप ध्यान में रखिएगा कि पर्यावरण के तीन घटक होते हैं, भौतिक, जैविक और ऊर्जा संगठक। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गया पर्यावरण से दो तीन क्वेश्चन। अब बढ़ते हैं आगे धारणीय विकास या सतत विकास, इससे संबंधित प्रश्नों को देखिए। ये प्रश्न में कहता है कि नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को कथन ए तथा दूसरे को कारण आर कहा जाता है। कथन ए कहता है कि सतत विकास मानव समाज के कल्याण हेतु महत्वपूर्ण है। ऑप्शन बिल्कुल ए आप समझ गए होंगे कि सही कह रहा है। कारण आर कहता है कि सतत विकास अभिप्राय ऐसे विकास से है जो भावी पीढ़ियों की जरूरत पूरी करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना वर्तमान समय की आवश्यकताएं पूरी करे। तो इसमें दोनों कथन ए और आर, मतलब कथन ए और कारण आर दोनों समझ गए होंगे और इन कूटों का सही उत्तर को चुनना है। आपको एक कूट पता होगा दोस्तों कि ए कहता है कि ए तथा आर दोनों सही है और आर जो है कथन ए की सही व्याख्या कहता है। बी कहता है कि ए तथा आर दोनों सही है परंतु आर कथन ए का सही व्याख्या नहीं है। और सी कहता है कि ए सही है परंतु आर गलत है और डी कहता है कि ए गलत है परंतु आर सही है। तो मैं यहाँ पर देखिएगा दोस्तों तो आपका कथन ए यानी बिल्कुल सही है, यानी कि कूट ए जो दिया है नहीं, इसमें एक में कहा गया है कि ए तथा आर दोनों सही है और आर कथन ए की सही व्याख्या करता है, तो इसका आंसर यहाँ पर ए सही हो जाएगा। चलिए इसके एक्सप्लेनेशन को देखिए। World Commission on Environment and Development द्वारा वर्ष उन्नीस सौ सतासी में प्रकाशित रिपोर्ट आवर कॉमन फ्यूचर, जिसे ब्रंटलैंड रिपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, इन्होंने कहा कि सतत विकास से अभिप्राय ऐसे विकास से है जो भावी पीढ़ियों की जरूरत पूरी करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना वर्तमान समय की आवश्यकता को पूरी करे। तो आपको पता होगा सतत विकास क्या होता है दोस्तों। सतत विकास में है कि आप वर्तमान समय में कुछ चीज़ों का ऐसे यूज करिए ताकि भविष्य के लिए भी वो बचा रहे, यानी भविष्य के आने वाली पीढ़ियों के लिए भी सुरक्षित रहे, यानी कि एक औसत रूप में आप उसका उपयोग करिए। इसका तात्पर्य है कि मानव समाज का सतत भविष्य तभी सुनिश्चित हो सकता है जबकि आर्थिक गतिविधियों और मानव कल्याण के समर्थन हेतु आवश्यक जैव भौतिक और सामाजिक पारिस्थितिकी एवं पारिस्थितिकी पीढ़ी दर पीढ़ी पोषित या सृजित हो जा सके। इस प्रकार प्रश्नगत कथन एवं कारण दोनों सही है तथा कारण और कथन की सही व्याख्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि धारणीय विकास किसके उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय है।
ऑप्शन ए कहता है प्राकृतिक संसाधन का, बी कहता है भौतिक संसाधन का, और सी कहता है औद्योगिक संसाधन का, और डी कहता है सामाजिक संसाधन का। तो यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों धारणीय विकास और उसके उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय जो है वो प्राकृतिक संसाधन का है। तो यहाँ पर ए जो है आपका आंसर सही हो जाएगा। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहता है कि धारणीय विकास विकास की वह अवधारणा है जिसके तहत वर्तमान की आवश्यकताओं के साथ साथ भविष्य की आवश्यकताओं को भी ध्यान में रखा जाता है। बिल्कुल सही है। धारणीय विकास जो होता है प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय है और धारणीय विकास का मुख्य उद्देश्य पृथ्वी के प्राकृतिक संसाधनों का न्याय संगत उपयोग, संरक्षण तथा उचित प्रबंधन करना है। तो याद हो गया कि धारणीय विकास का मुख्य उद्देश्य दोस्तों कि प्राकृतिक संसाधनों को न्याय संगत न्याय संगत उपयोग से है मतलब कि आने वाली पीढ़ी के लिए भी आप न्याय कर रहे हैं। अभी तो वर्तमान पीढ़ी के लिए जितना उपयोग है उसको जरूरत के हिसाब से कर रहे हैं, लेकिन उसको सुरक्षित रहते हुए आगे की पीढ़ी को भी ध्यान में रख उपयोग कर रहे हैं, इसका संरक्षण कर रहे हैं, उचित प्रबंधन कर रहे हैं, मतलब ऐसा प्रबंधन कर रहे हैं ताकि एक अच्छे मैनेजमेंट के अनुसार से चल सके मेरा भी आगे वाला का भी भविष्य। चलिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न है कि सतत विकास के लिए आवश्यक है। ऑप्शन ए कहता है कि जैविक विविधता का संरक्षण करना, प्रदूषण का निरोध एवं नियंत्रण, और सी कहता है निर्धनता को घटाना, और डी ऑप्शन कहता है उपरोक्त सभी। तो बहुत आसान है, सतत विकास के लिए आवश्यक है यहाँ पर उपरोक्त सभी यानी सभी आवश्यक है। जैव विविधता का संरक्षण भी आप कीजिए, प्रदूषण का निरोध एवं नियंत्रण भी कीजिए, और निर्धनता को घटाना भी है। तीन सभी चीज़ों के लिए आपका सतत विकास के लिए आवश्यक है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। सतत विकास के लिए जैविक विविधता का संरक्षण, प्रदूषण का निरोध एवं नियंत्रण तथा निर्धनता घटाना सभी आवश्यक है। आर्थिक विकास और पर्यावरण सुरक्षा के मध्य एक वांछित संतुलन बनाए रखना ही टिकाऊ विकास या सतत विकास है। वर्तमान राजनीतिक परिदृश्य में यह एक भूमंडलीय दृष्टिकोण बन चुका है। टिकाऊ विकास की जो अनिवार्य शर्त है वे सूचनाओं की उपलब्धता पर आधारित होती है। तो टिकाऊ विकास हो गया दोस्तों, सतत विकास है, दोनों देखें तो एक दूसरे से मिलता जुला। टिकाऊ मतलब कि आप उसको भविष्य के लिए टिका रहे हैं, मतलब आगे के लिए उसको सुरक्षित कर रहे हैं। और सतत विकास में क्या कहता है दोस्तों कि सस्टेनेबल, यानी मेरा भी आपका भी भविष्य का भी सभी का एक समान रूप से उपयोग करना, यानी बचाते हुए संरक्षित करते हुए, तो यही चीज़ें हैं। और सतत विकास ये सब चीज़ पढ़िएगा, धारणीय विकास तो आप देखिएगा तो इन चीज़ों के लिए एक बार समझ जाइएगा तो बताने के दोबारा नहीं पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दो तीन क्वेश्चन इसमें भी था धारणीय विकास एवं सतत विकास से संबंधित। और अगला जो है वो है प्राकृतिक में कार्बन चक्र व जल चक्र। तो सॉरी, प्रकृति में कार्बन चक्र व जल चक्र, इस टॉपिक से देखते हैं कि जो क्वेश्चन हैंगे उसको बनाते हैं।
पहला प्रश्न है कि निम्न पर विचार कीजिए, क्योंकि देखिएगा दोस्तों ज़्यादातर जो घटना चक्र के बुक होते हैं उसमें UPSC, psc, स्टेट psc मतलब एक लेवल का क्वेश्चन होता है, तो उसमें थोड़ा सा आपको बनाने में मिस्टेक होगा और थोड़ा सा कठिनाइयाँ होगी, लेकिन घबराना नहीं है, एक अच्छा आपका लेवल भी बन जाएगा इसके बाद। कहता है कि निम्नलिखित पर विचार कीजिए। ए ऑप्शन कहता है कि प्रकाश संश्लेषण, बी कहता है कि श्वसन, सी कहता है कि जैव पदार्थ का अपक्षय और डी कहता है ज्वालामुखी क्रियाएं। इसमें कहता है कि उपयुक्त में से कौन सी क्रियाएं पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ती है। ऑप्शन ए में कहता है केवल एक और चार, यानी कि प्रकाश संश्लेषण और ज्वालामुखी क्रियाएं। बी कहता है आपका कि श्वसन और जैव पदार्थों का अपक्षय। सी कहता है दोस्तों कि दो, तीन और चार, यानी श्वसन, जैव पदार्थों का अपक्षय और ज्वालामुखी क्रियाएं। और आपका डी जो कहता है वो कहता है कि एक, दो, तीन, चार, यानी कि चारों सही है। तो यहाँ पर अगर देखेंगे दोस्तों तो इसका आंसर जो है आपका सी राइट हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर देखें तो श्वसन, जैव पदार्थों का अपक्षय और ज्वालामुखी क्रियाएं, ये जो है आपके पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड इसको जोड़ती है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रखना है। चलिए आगे इसका एक्सप्लेनेशन को देखते हैं तो आपका और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इसकी व्याख्या में कहा गया है कि पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बनिक पदार्थ का अपघटन जीवधारियों के द्वारा श्वसन क्रिया से तथा ज्वालामुखी प्रक्रियाओं से, जीवाश्म ईंधन के दहन से इत्यादि से कार्बन डाइऑक्साइड पहुंचती है और स्वपोषी जैसे पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा कार्बोहाइड्रेट्स के निर्माण में वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं, न कि विमोचन करने या जोड़ते हैं। तो यहाँ पर ध्यान में रखना है कि जोड़ने का काम जो होती है वो आपकी जो श्वसन क्रिया जो दिया हुआ प्रकाश संश्लेषण क्रिया उसमें नहीं होती है, बल्कि वो जो होती है जोड़ने के काम ना करके वह विमोचन करने का, न तो विमोचन करती है और न ही जोड़ती है, बल्कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो क्या करती है, ग्रहण करती है और बदले में वो ऑक्सीजन देती है। श्वसन क्रिया में ही होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड और सूर्य के प्रकाश के माध्यम से अगर देखें तो क्या करता है, जो पेड़ पौधे होते हैं वो ऑक्सीजन को उत्सर्जित करते हैं अपना क्लोरोफॉर्म के माध्यम से। तो है, आप पढ़िएगा इसको। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि अधोलिखित में से कौन सा पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में नहीं बढ़ाता है? श्वसन, बी ऑप्शन कहता है प्रकाश संश्लेषण, और सी कहता है कि जैविक पदार्थों का क्षय, और डी कहता है ज्वालामुखी क्रिया। तो इसको बढ़िया से पढ़िएगा दोस्तों, फिर से क्वेश्चन को पढ़ दे रहे हैं कि अधोलिखित में से यानी दिए हुए प्रश्नों में से कौन सी पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को जो है वो बढ़ाने का काम नहीं करता है।
तो इसमें साफ साफ पता चल रहा है दोस्तों ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ा करके कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को घटाता है और ऑक्सीजन को उत्सर्जित करता है। तो यहाँ पर इसका आंसर बी राइट हो जाएगा। ये बताने की जरूरत नहीं है, इसका एक्सप्लेनेशन भी नहीं दिया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है। ऑप्शन ए कहता है कार्बन चक्र में, बी कहता है हाइड्रोजन चक्र में, और सी कहता है जल चक्र में, और डी कहता है नाइट्रोजन चक्र में। तो सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसमें होती है दोस्तों? तो सौर विकिरण अगर बढ़िया से देखिएगा तो जल चक्र में होती है। कार्बन चक्र में भी नहीं होती है उतनी भूमिका, ना हाइड्रोजन चक्र में, क्योंकि सब गैस हैं। और गैस का निर्माण कैसे होगा जब सूर्य की किरणें पड़ती है। जल चक्र में अगर देखेंगे तो पूरी जो क्रियाएं होती है जल का वो रोशनी से ही होती है, उसको धूप पड़ने से, गर्म पड़ने से होती है। तो यहाँ पर आपका जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं, क्लियर आपको और हो जाएगा कि जल चक्र में सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यानी कि जल में धूप पड़ेगा तो वाष्पित होगा, बारिश होगा, फिर पेड़ पौधे लहलहाएंगे, पेड़ पौधे लहलहाएंगे तो उसमें से फिर ऑक्सीजन होगा, कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होगा, यानी कि गैस की क्रिया फिर वहीं पृथ्वी से शुरू होगी। तो एक जल चक्र में इनका सबसे बड़ा सौर विकिरण का महत्वपूर्ण भूमिका होती है। आगे है कि सौर विकिरण जल चक्र को चालित करता है, यानी जल जो चक्र है उसको चालित करने का काम करता है और जल का वाष्पीकरण करता है। सौर विकिरण के द्वारा बर्फ का जल में द्रवीकरण होता है। जल चक्र हाइड्रोस्फीयर में जल की विभिन्न गतिविधियों को दर्शाता है। तो आप समझ गए होंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न करता है कि वर्षा की मात्रा निर्भर करती है। ऑप्शन ए कहता है हवा के दबाव पर, बी कहता है कि वायुमंडल में नमी पर, सी कहता है जल चक्र पर और डी कहता है तापक्रम पर। तो ये हो जाएगा वर्षा की मात्रा जो निर्भर करता है वो करता है दोस्तों बी वायुमंडल में नमी पर। ये सबको पता है कि बहुत आसान क्वेश्चन है कि हवा के दबाव पर भी नहीं करेगा, वायुमंडल में जितना नमी रहेगा उतना ही ज़्यादा बारिश होगी। तो इसको थोड़ा ध्यान रखें क्योंकि सब रिलेटेड टाइप ऑप्शन है तो आपको थोड़ा चुनने में जो है कठिनाई हो सकती है। लेकिन हम बोल रहे हैं कि बार बार के क्वेश्चन का लेवल बहुत ऊंचा होता है घटना चक्र में, तो थोड़ा सोच समझ के आंसर दीजिएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी वायुमंडल में नमी पर। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। व्याख्या में कहा गया है दोस्तों कि वायुमंडल में नमी जो है वर्षा की मात्रा का निर्धारण करती है। सभी प्रकार की वर्षा की मात्रा यथा बूंदा बूंदी, वर्षा, बर्फबारी इत्यादि वायुमंडल में नमी की मात्रा को नमी की मात्रा में बढ़ोतरी से बढ़ जाती है। यानी कि जितने भी वायुमंडल की हवा में नमी रहेगी उससे वर्षा की दशा को बता सकते हैं कि कितना वर्षा होगी। जितनी ज़्यादा अधिक नमी होगी वर्षा की मात्रा उतनी ही अधिक होगी। अगला प्रश्न है कि कई प्रतिरोपित पौधे इसलिए नहीं बढ़ते हैं क्योंकि, यानी कई प्रतिरोपित पौधे, प्रतिरोपित करना यानी कि एक जगह से उखाड़ के उसको दूसरे जगह पर लगा देना, इस चीज़ को समझ रहे होंगे। तो कई प्रतिरोपित पौधे इसलिए नहीं बढ़ते हैं क्योंकि ऑप्शन ए कहता है कि नई मिट्टी में इष्ट खनिज पदार्थ नहीं रहते हैं। बी कहता है कि अधिकांश मूल रोम यानी नई मिट्टी को अधिक शक्ति से जकड़ लेते हैं, यानी कि जो जो जड़े में मूल रोम समझते हैं दोस्तों, जो पतला पतला एकदम जड़ के नीचे जो पतला पतला एकदम धागा टाइप होता है, वो कह रहा है कि नई मिट्टी को अधिक शक्ति से जकड़ लेते हैं। चलिए आगे बढ़ता है, इसका सी ऑप्शन कहता है, सी कहता है कि प्रतिरोपण के दौरान अधिकांश मूल रोम नष्ट हो जाते हैं, और डी कहता है कि प्रतिरोपण के दौरान पत्तियां जो है क्षतिग्रस्त हो जाती है। तो इसका सही अगर आंसर ढूंढिएगा दोस्तों तो आपका सी राइट हो जाएगा, यानी प्रतिरोपण के दौरान अधिकांश मूल रोम जो है नष्ट हो जाते हैं। प्रतिरोपण समझते हैं दोस्तों कि एक मान लीजिए कोई पौधा है, उसको उखाड़ करके दूसरी जगह लगाते हैं, यानी कि उसको प्रतिरोपण करते हैं। उसमें क्या होता है कि उसमें जो छोटे छोटे धागे टाइप का जो जड़ निकले होते हैं उसमें से अधिकांश मूल रोम जो होते हैं उखाड़ने में, उसको कोड़ने में, कर, निकालने में टूट जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। तो यही कारण होता है कि उसको प्रतिरोपित करते हैं तो कहीं कहीं जा कर के पौधा नहीं बढ़ पाता है। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। एक्सप्लेनेशन में कहता है कि पौधे का अधिकांश मूल रोपण प्रतिरोपण के कारण नष्ट हो जाते हैं, इसीलिए कई प्रतिरोपित पौधों में वृद्धि नहीं होती है। खेतों में उर्वरकता का प्रयोग करने पर यदि शीघ्र ही अधिक जल से खेतों की सिंचाई नहीं होती है तो मृदा का विलयन में सांद्रता अधिक हो जाती है। इससे जड़ के मूल रोमों के द्वारा जल अवशोषण कठिन हो जाते हैं, जिससे पौधा जो है झुरमुरा जाते हैं। यानी कि आप जैसे कि उसको कबाड़ के दूसरी जगह लगा देते हैं दोस्तों, तो उसमें क्या होता है, उसको नमी चाहिए होता है, मिट्टी के पोषक तत्व चाहिए होता है। इसलिए पौधा को जब भी लगाया जाता है, अगर धान का प्रतिरोपण किया जाता है दोस्तों, तो देखते हैं कि उसमें पहले कादो बना लिया जाता है अच्छे से और पानी भर लिया जाता है, तब उसको रोपा जाता है, ताकि उसको जो पोषक तत्व एक पौधे को चाहिए उसको मिल सके, पानी मिल सके, ताकि वो मुरझुराए नहीं। अगर सूखे टाणे में अगर मान लीजिए जहाँ पानी नहीं है उसे ले जाकर लगा देंगे अगर पौधा को और पानी वगैरह नहीं डालेंगे तो तुरंत मर जाता है। तो यही कारण है कि उसमें जो है पोषक तत्व और जल की मात्रा जो छोटे-छोटे मूल रोम होते हैं उसके माध्यम से नहीं पहुंच पाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है वायुमंडल टॉपिक है और वायुमंडल से जो प्रश्न है उसको अब देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, ऑप्शन आप लोग को दिख जा रहा है क्योंकि इस टाइप से पीडीएफ बनाया हुआ है, क्योंकि काफ़ी दिक्कत के बाद ये सब चीज़ें, क्योंकि उसकी सुविधा नहीं है मेरे पास, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हमको क्वेश्चन को समझना है और उसका आंसर क्या है इस चीज़ को समझना है। प्रश्न है कि पृथ्वी के चारों ओर गैसों के समूह को क्या कहते हैं?
तो पृथ्वी के चारों ओर गैसों के समूह को ऑप्शन ए में कहता है कि भूमंडल कहते हैं, बी कहता है कि जलमंडल कहते हैं और सी कहता है कि वायुमंडल कहते हैं और डी है कि आपका जलमंडल। एक ठो में जलकण है दोस्तों, एक ठो में जलमंडल है, तो इसको थोड़ा ध्यान में रखिएगा। तो पृथ्वी के चारों ओर गैसें के समूह को कहा जाता है वायुमंडल। इसका आंसर यहाँ पर सी राइट हो जाएगा। ये बहुत आसान क्वेश्चन है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहता है कि पृथ्वी के पारित विघमान गैसों, जैसे कि गैसों यानी कि वायु के समूह को वायुमंडल कहते हैं। यानी कि आप लोग जानते हैं कि वायु को समूहों को पृथ्वी में वायुमंडल कहा जाता है। इसमें नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड एवं अन्य गैस पाए जाते हैं, जैसे आर्गन, लिथियम वगैरह, मीथेन हो गया, नियॉन हो गया, ये सब गैसें भी बहुत सारे गैसें पाई जाती हैं। लेकिन जो मुख्य हैं, जो अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, जैसे कि nitrogen, oxygen, carbon dioxide, argon, तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है वो है वायु एक। क्वेश्चन है कि वायु एक, ऑप्शन ए कहता है कि यौगिक है, बी कहता है कि तत्व है, सी कहता है कि मिश्रण है और डी ऑप्शन में है कि विद्युत अपघटक है। तो वायु एक जो है दोस्तों मिश्रण है। वायु क्या है? एक मिश्रण है। इसका आंसर यहाँ पर सी राइट हो जाएगा आंसर। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहता है कि मिश्रण ऐसा पदार्थ होता है जिसमें दो या अधिक तत्व या यौगिक किसी भी अनुपात में साधारण रूप से मिश्रित होते हैं। इसका कोई निश्चित अनुपात नहीं होता है, लेकिन बोल रहा है कि एक अनुपात मतलब साधारण अनुपात के आधार पर एक मिश्रित होते हैं और वायु विभिन्न गैसों का मिश्रण है। वायु जो होता है विभिन्न गैसों का मिश्रण है। याद रखिएगा कि मिश्रण एक ऐसा पदार्थ होता है जिसमें दो या या अधिक तत्व या यौगिक किसी भी अनुपात में साधारण रूप से मिश्रित होते हैं। एक निश्चित अनुपात नहीं होता है, किसी भी अनुपात में मिश्रण हो सकते हैं। तो वैसे ही वायु को कहा जाता है कि विभिन्न गैसों का एक मिश्रण है। गैसों का यह मिश्रण जो है वायुमंडल में पाया जाता है। तो याद रखिएगा कि वायु क्या है, एक मिश्रण है। इसको हमेशा ध्यान में रखिए क्योंकि बार बार प्रश्न ये रिपीट होता है। चलिए अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि शुष्क हवा में नाइट्रोजन की मात्रा होती है। ऑप्शन ए कहता है इक्कीस प्रतिशत, बी कहता है सत्ताईस प्रतिशत और सी कहता है पचास प्रतिशत और डी कहता है अठहत्तर प्रतिशत। तो शुष्क हवा में नाइट्रोजन की प्रतिशत जो होता है वो अठहत्तर प्रतिशत होता है, बहुत आसान है। और इक्कीस प्रतिशत जो आपका होता है दोस्तों वो ऑक्सीजन होता है, यानी बीस दशमलव पंचानवे लगभग इक्कीस प्रतिशत। तो इक्कीस ही आप मान के इसको चलिएगा, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि नाइट्रोजन में जो वायुमंडल में अठहत्तर प्रतिशत पाया जाता है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं।
व्याख्या में कहता है कि वायुमंडल में नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, आर्गन और कार्बन डाइऑक्साइड, नियोन, हीलियम इत्यादि गैस उपस्थित रहती है। सूक्ष्म वायु में घनत्व के अनुसार सर्वाधिक मात्रा जो होता है नाइट्रोजन की होती है और यह जो है अठहत्तर दशमलव जीरो आठ प्रतिशत होती है। तो याद रखिएगा कि पूरे वायुमंडल में जो है नाइट्रोजन कितना पाया जाता है, अठहत्तर दशमलव जीरो आठ प्रतिशत, लेकिन ऑप्शन में आपका डायरेक्ट अठहत्तर रहता है, सेवेंटी एट रहता है, उसी को आप टिक आउट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित नोबेल गैसों में से कौन सी वायु में नहीं पाई जाती है? Option A helium, option B argon, option C radon, option D neon. तो यहाँ पर अगर देखेंगे दोस्तों तो आपका हो जाएगा रेडॉन जो होता है, आंसर सी जो है वो आपका सही होगा कि रेडॉन गैस जो होता है वो वायु में नहीं पाया जाता। बाकी हीलियम, आर्गन और नियॉन ये सभी देखें तो वायुमंडल में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है कि वातावरण में सर्वाधिक प्रतिशत है ऑक्सीजन का, बी ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड का, सी ऑप्शन है नाइट्रोजन का और डी ऑप्शन है हाइड्रोजन का। तो बहुत आसान कि वातावरण में सर्वाधिक प्रतिशत जो है कौन सी गैस की है तो है दोस्तों नाइट्रोजन का है, जो 78% है, 78.08%, लेकिन 78 आप याद रखिएगा। तो इसका आंसर यहाँ पर आपका सी राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि हवा में जिस गैस की मात्रा सबसे अधिक है वह है। ऑप्शन ए कहता है हाइड्रोजन का, ऑप्शन बी कहता है कार्बन डाइऑक्साइड का, और सी कहता है ऑक्सीजन का, और डी कहता है नाइट्रोजन का। तो रिपीटेड क्वेश्चन है क्योंकि जो घटना चक्र में ज़्यादातर देखिएगा दोस्तों कि जो एग्जाम में प्रश्न पूछ दिया जाता है उसमें क्या कहता है कभी कभी रिपीट दे देता है, कभी कभी क्या करता है उसके बगल में लिख देता है कि क्वेश्चन 2006 में पूछा गया, 7 में भी पूछा गया, तो रिपीटेड है तो आपके यहाँ पर हो जाएगा नाइट्रोजन, आपका डी राइट हो जाएगा। ये हवा में गैसों में सबसे अधिक जो मात्रा है वो नाइट्रोजन का है। कितना है दोस्तों? तो 78%। अगला प्रश्न है कि यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां यानी पेड़ पौधे समाप्त हो जाए तो किस गैस की कमी होगी? पहला ए में हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड की कमी हो जाएगी, बी में हो जाएगा नाइट्रोजन की कमी हो जाएगी, सी है जल वाष्प की और डी हो जाएगा ऑक्सीजन की। तो इसका आंसर सही होगा दोस्तों, आप लोग सबको पता होगा कि हमेशा बोला जाता है कि पर्यावरण पेड़ पौधा लगाएं, पेड़ पौधा लगाएं, किस लिए बोला जाता है? ताकि ऑक्सीजन की कमी ना हो। यानी कि पृथ्वी पर अगर देखें तो पेड़ पौधा समाप्त हो जाए तो ऑक्सीजन की जो है वो कमी हो जाएगी। तो इसका आंसर डी राइट हो जाएगा। चलिए व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है दोस्तों कि पेड़ पौधे प्राणवायु ऑक्सीजन का उत्सर्जन और वायुमंडल को दूषित करने वाली एक नोबेल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार गैस जैसे कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करता है। सबको पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड को जो है पेड़ पौधे अवशोषण करते हैं। अगर वनस्पति नहीं होंगे तो ऑक्सीजन की कमी से पृथ्वी जी, जीवन पर घातक प्रभाव पड़ेगा। यानी कार्बन डाइऑक्साइड का जो अवशोषण करते हैं, अगर मान लीजिए पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो इसकी मात्रा बढ़ जाएगी और ऑक्सीजन की मात्रा कमी हो जाएगी, जिससे जीव जंतुओं पर इसका प्रभाव पड़ेगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्य पेड़ पौधों का नहीं है? ऑप्शन ए कहता है कि कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करना, बी कहता है शोर का अवशोषण करना, सी कहता है वायु का प्रदूषण करना और डी कहता है ऑक्सीजन की विमुक्ति। तो यहाँ पर एकदम साफ शब्दों में दिख रहा है दोस्तों कि कौन सा पेड़ पौधे का नहीं है, मैंने निम्नलिखित में से कौन सा कार्य पेड़ पौधे का नहीं है, तो वायु का प्रदूषण करने का काम कभी भी पेड़ पौधे नहीं करते हैं। तो इसका आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि पेड़ पौधे जो होते हैं कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण कर ऑक्सीजन की विमुक्ति करते हैं और विभिन्न क्षेत्रों में सड़कों के किनारे हरे वृक्षों की कतारें खड़ी करके ध्वनि प्रदूषण से बचा जा सकता है। पेड़ पौधे जो होते हैं वायु प्रदूषण नहीं करते, अपितु वायु प्रदूषण के रोकथाम में ये सहायक होते हैं। यानी कि पेड़ पौधे जो होते हैं कभी वायु प्रदूषण नहीं करते हैं दोस्तों, बल्कि उससे हमें रक्षा करते हैं। चलिए अगला जो है वो टॉपिक हो जाए दोस्तों पर्यावरण सुरक्षा, और इससे संबंधित प्रश्नों को भी देखते हैं। पहला प्रश्न है कि पर्यावरण अपकर्ष से अभिप्राय है। ऑप्शन ए बोलता है कि पर्यावरणीय गुणों का पूर्ण रूप से निम्नीकरण, बी कहता है कि मानवीय क्रियाकलापों से विपरीत परिवर्तन लाना, सी कहता है कि पारिस्थितिकी भिन्नताओं के परिणाम स्वरूप पारिस्थितिकी असंतुलन, और डी कहता है उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर ऑप्शन देखेंगे दोस्तों तो पर्यावरण का अपकर्षण से अभिप्राय है उपरोक्त सभी। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। व्याख्या में कहता है दोस्तों कि प्राकृतिक आवास का विकास, जैव विविधता की हानि या प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण होने से पर्यावरण को होने वाले नुकसान को पर्यावरण अपकर्षण कहते हैं। तो याद रखिएगा कि पर्यावरण को होने वाले नुकसान को पर्यावरण अपकर्षण कहते हैं, जिसमें से ऑप्शन था आपका पर्यावरण गुणों के रूप में पूर्ण रूप से निम्नीकरण होना, मानवीय क्रिया क्रियाकलापों के विपरीत परिवर्तन लाना और पारिस्थितिकी भिन्नताओं के परिणाम स्वरूप पारिस्थितिकी असंतुलन करना। तो ये सभी जो है पर्यावरण के अपकर्षण के कारण है, नुकसान के कारण है। तो इसको थोड़ा सा देखिएगा, इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है अपक्षय का विचार संबंधित है।
तो अपक्षय का विचार संबंधित है। ऑप्शन ए कहता है कि पृथक हुए पदार्थों का संग्रह करना, बी कहता है कि मौसम के दैनिक परावर्तन, और सी कहता है कि एक प्राकृतिक क्रिया जो चट्टानों के सूक्ष्म कणों में विमुक्त करती है, और यहाँ पर होगा उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अपक्षय का अगर विचार संबंधित है दोस्तों कि एक प्राकृतिक क्रिया जो चट्टानों के सूक्ष्म कणों को विभक्त करती है, विभक्त करती है, तो यहाँ पर इसका आंसर आपका सी राइट हो जाएगा। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहता है दोस्तों कि अपक्षय चट्टानों को टूट फूट की वह क्रिया जिसके अंतर्गत चट्टानें विघटन या विनियोजन के द्वारा, यानी अपक्षय क्रिया जो होती है दोस्तों टूट फूट होता है, और टूट फूट के द्वारा क्या होती है, विघटन होता है, वियोजन होता है, के द्वारा ढीली पड़ करके एक विदीर्ण होकर के अपने स्थान पर ही बिखर कर रह जाती है, इसी को कहा जाता है अपक्षय। अपक्षय हो जाना है, उसको विघटन हो जाना, भ्रमित हो जाना, टूट फूट जाना, अपक्षित हो जाना। तो इस चीज़ से संबंधित क्वेश्चन को समझिएगा, आंसर पकड़ने में आसान होगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस एक का संबंध पर्यावरणीय सुरक्षा से नहीं है। पहला कहता है कि धारणीय विकास, बी कहता है गरीबी को कम करना, और सी होता है वातानुकूलन, और डी कहता है कागज के थैलों का प्रयोग। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो इसका साफ साफ दिख रहा है गरीबी को कम करना, यानी कि पर्यावरणीय सुरक्षा से संबंध किसका नहीं है दोस्तों, तो गरीबी कम करना, कोई इससे पर्यावरण से इसको लेना देना नहीं है। बाकी धारणीय विकास करना है पर्यावरण से संबंधित, वातानुकूलन को बनाए रखना भी संबंधित है, और कागज के थैलों का प्रयोग ये भी संबंधित है। तो यहाँ पर देखिए तो बी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए इसका बी एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। इसकी व्याख्या में दिया हुआ है कि धारणीय विकास एवं कागज के थैलों का प्रयोग पर्यावरणीय सुरक्षा के सकारात्मक पहलू से संबंधित है। वातानुकूलन पर्यावरणीय सुरक्षा के नकारात्मक पहलू से संबंध है, जबकि गरीबी कम करने से पर्यावरण पर नकारात्मक एवं सकारात्मक दोनों प्रभाव पड़ते हैं। दूसरे दृष्टिकोण में देखा जाए तो गरीबी का पर्यावरण से अप्रत्यक्ष संबंध है। यानी दूसरे दृष्टिकोण से अगर देखिएगा दोस्तों तो गरीबी का पर्यावरण से कोई ऐसा प्रत्यक्ष संबंध देखने को नहीं मिलता है, जबकि धारणीय विकास, कागज थैला का प्रयोग और वातानुकूलन का पर्यावरण से प्रत्यक्ष संबंध है, यानी इसे डायरेक्ट लगाव है। चलिए आगे देखते हैं धारणीय विकास, और धारणीय विकास से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न कहता है दोस्तों कि धारणीय विकास लक्ष्य यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल पहली बार 1972 में एक वैश्विक विचार मंडल थिंक टैंक ने, जैसे क्लब ऑफ रोम कहा जाता था, प्रस्तावित किया था। बी कहता है कि धारणीय विकास लक्ष्य 2030 तक प्राप्त किए जाने के उपयुक्त कथनों में से कौन से सही है।
तो यहाँ पर इसका आंसर अगर देखेंगे दोस्तों तो केवल बी हो जाएगा कि धारणीय विकास का लक्ष्य जो है 1930 तक प्राप्त किए जाने का लक्ष्य रखा गया है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। चलिए इसका व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहा गया कि धारणीय विकास लक्ष्य का सर्वप्रथम वर्ष 1912 में रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन में प्रस्तावित किया गया था। धारणीय विकास यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट विकास की वह अवधारणा है जिसके तहत वर्तमान की आवश्यकताओं के साथ साथ भविष्य की आवश्यकताओं को भी ध्यान में रखा जाता है। इसी तत्वाधान में धारणीय विकास लक्ष्य बनाए गए हैं जिन्हें वर्ष 1930 तक प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। तो ये था दोस्तों आपका बी आपका सही और इस तरह से इसकी व्याख्या दिया हुआ है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि सतत विकास लक्ष्य 2017 के सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों तो ये जो है बड़ा नया सत्रह की बात पूछ रही है तो ऑप्शन ए में कहता है एक सौ सोलहवां, बी कहता है एक सौ पच्चीसवां और सी कहता है एक सौ आठ और डी कहता है पंचानवा। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक है और इसमें स्टार मार्क दिया हुआ है। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहता है कि सतत विकास लक्ष्य का सूचकांक 2017 में स्वीडन जो था स्कोर पचासी दशमलव छः के साथ प्रथम स्थान पर है, जबकि भारत एक सौ सोलहवें स्थान पर था। और सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2018 में स्वीडन जो है आपका पचासी अंक प्राप्त करके प्रथम स्थान, जबकि भारत एक सौ बारहवें में था, यानी उनसठ पॉइंट एक स्कोर करके। और वर्ष 2019 में देखें तो एक सौ बासठ देशों की सूची में भारत एक सौ पंद्रहवें स्थान पर रहा है। तो इस तरह से अगर देखें दोस्तों तो वो 2017 की बात है, अब इसको वर्तमान में पढ़ के जाइएगा और सूचकांक बस ध्यान में रखना है सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी सतत विकास लक्ष्य जो होगा, जो आप एग्जाम देने जाएंगे उस वर्ष का आप सूचकांक देख के जाइएगा। चलिए अगला प्रश्न पढ़ते हैं। धारणीय विकास सस्टेनेबल धारणीय कृषि यानी सस्टेनेबल एग्रीकल्चर का अर्थ है। पहला का आत्मनिर्भरता, बी ऑप्शन का था विश्व व्यापार संगठन के मानकों के अंतर्गत कृषि निर्यात तथा आयात कर लग आयात कर सकना। सी कहता है भूमि का इस प्रकार से उपयोग कि उसकी गुणवत्ता अक्षुण्य बनी रहे, और डी कहता है कृषि प्रयोग हेतु उपयुक्त भूमि के प्रयोग में लाना। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों कि धारणीय कृषि का अर्थ होता है कृषि का इस प्रकार प्रयोग कि उसकी गुणवत्ता अक्षुण्य बनी रहे, यानी कि सी आपका सही हो जाएगा। आप इसको अच्छे से पढ़िएगा, ऑप्शन को एकदम साफ साफ पता चल रहा है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहता है कि धारणीय कृषि का अर्थ है कि पर्यावरण को अक्षुण्य रखते हुए भूमि का इस प्रकार प्रयोग कि उसकी गुणवत्ता लंबे समय तक बनी रहे। तो याद रखें धारणीय विकास यानी सस्टेनेबल की जब भी बात हो तो एक ही चीज़ ध्यान में रखना है कि भविष्य को हमको सुरक्षित रखना है, तो आप क्वेश्चन आसानी से पकड़ सकते हैं।
तो इसमें से देखिए दोस्तों तो मात्र तीन ही क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं कि पृथ्वी शिखर सम्मेलन रियो सबमिट, इससे संबंधित प्रश्नों को देख लेते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हर एग्जाम में यहाँ से प्रश्न रहता है। तो चलिए आइए बढ़ते हैं और इसमें क्या प्रश्न दिया है उसको समझते हैं। प्रश्न है कि रियो डी जेनेरियो में संपन्न अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन था। ऑप्शन ए कहता है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण विकास सम्मेलन, बी कहता है पर्यावरण प्रदूषण सम्मेलन, सी कहता है अंतर्राष्ट्रीय नई अर्थव्यवस्था और डी कहता है इनमें से कोई नहीं। तो आप अगर ध्यान में रखिएगा दोस्तों कि रियो डी जेनेरियो जो संपन्न हुआ था अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, वो था संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण एवं विकास सम्मेलन था। तो इसका आंसर आपका ए राइट हो जाएगा। क्या है व्याख्या, आइए जानते हैं। रियो डी जेनेरियो ब्राजील का एक शहर है दोस्तों रियो डी जेनेरियो, और ब्राजील में ही वर्ष उन्नीस सौ बानवे में संपन्न अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी शिखर सम्मेलन अर्थ सबमिट हुआ था और संयुक्त राष्ट्र का पर्यावरण एवं विकास सम्मेलन था यह। इसके बाद फिर देखें तो फिर से बीस वर्ष में सम्मेलन हुआ था। तो आप इसको पढ़िएगा, दस बरस में हुआ फिर बीस बरस में हुआ सम्मेलन, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना है और ये यहाँ से प्रश्न हमेशा रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि भूमंडलीय पर्यावरण सुरक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन ए कहता है कि यह जैव विविधता पर अभिसमय एवं जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र ढांचा अभिसमय के लिए वित्तीय क्रियाविधि के रूप में काम करता है। बी कहता है कि यह भूमंडलीय स्तर पर पर्यावरण के मुद्दों पर वैज्ञानिक अनुसंधान करता है। सी कहता है कि वह यह ओ ई सी डी के अधीन एक अभिकरण है जो अल्प विकसित देशों को उनके पर्यावरण की सुरक्षा के विशिष्ट उद्देश्य से प्रौद्योगिकी और निधियों का अंतरण सुगम बनाता है। और डी कहता है कि ए और बी दोनों। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों कि भूमंडलीय पर्यावरण सुविधा के संदर्भ में जो कथन सही हो जाएगा आपका ए सही हो जाएगा कि जैव विविधता का अभिसमय एवं जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र ढांचा अभिसमय के लिए वित्तीय क्रियाविधि के रूप में काम करता है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या को देखने से समझ में आ जाएगा। इसकी व्याख्या में कहता है कि रियो अर्थ समिट उन्नीस सौ बानवे के दौरान वैश्विक पर्यावरण सुविधा यानी ग्लोबल environmental फैसिलिटी की स्थापना की गई और भूमंडलीय पर्यावरण सुविधा यानी ग्लोबल environmental फैसिलिटी जैव विविधता का अभिसमय, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र ढांचा अभिसमय और मरुस्थलीकरण के विरुद्ध संयुक्त राष्ट्र अभिसमय इत्यादि के लिए वित्तीय क्रियाविधि के रूप में काम करता है। तो इस तरह से आपका ए सही हो जाएगा। अगला है दोस्तों एजेंडा 21। एजेंडा 21 से रिलेटेड भी प्रश्न रहते हैं, ये टॉपिक है, तो चलिए इसको भी थोड़ा देख लेते हैं।
प्रश्न है कि समाचार पत्रों में, नहीं, समाचारों में कभी-कभी दिखने वाले एजेंडा 21 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन यहाँ पर दो कथन दिए हुए हैं ए और इसके बाद फिर ऑप्शन को देखेंगे दोनों कथन के बाद। कथन ए में कहता है कि यह धारणीय विकास के लिए एक वैश्विक कार्य योजना है। बी कहता है कि 2002 में जोहान्सबर्ग में हुए धारणीय विकास पर विश्व शिखर सम्मेलन यानी वर्ल्ड समिट सस्टेनेबल डेवलपमेंट में इसकी उत्पत्ति हुई। उपयुक्त कथनों में से कौन से सही है? कथन ए सही है, कथन बी सही है और सी ऑप्शन कहता है कि और दोनों सही है और डी कहता है ना तो एक और ना ही दो सही है। तो इसका ऑप्शन में अगर देखेंगे दोस्तों तो ए आपका सही हो जाएगा कि यह धारणीय विकास के लिए एक वैश्विक कार्य योजना है। ठीक, तो याद रखिएगा कि जो एजेंडा 21 है वो क्या है, तो एक धारणीय विकास के लिए एक वैश्विक कार्य योजना है। इस तरह से इसका ऑप्शन ए जो है आपका सही हो जाएगा। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहा गया है कि एजेंडा 21 धारणीय विकास के लिए एक वैश्विक कार्य योजना है और ब्राजील की राजधानी रियो डी जेनेरियो में वर्ष उन्नीस सौ बानवे में पर्यावरण और विकास सम्मेलन आयोजित किया गया। इस अर्थ समिट या पृथ्वी सम्मेलन भी कहा जाता है। जो बानवे में जो पृथ्वी सम्मेलन हुआ था दोस्तों, उसी में जो एजेंडा 21 रखा गया था। इसमें निम्नलिखित देशों के धारणीय विकास के लिए एक कार्रवाई योजना स्वीकृति स्वीकृति की गई, जिसे एजेंडा 21 के नाम से जाना जाता है। तो इस तरह से एजेंडा 21 से क्वेश्चन था दोस्तों। एक और क्वेश्चन है, उसको भी देख लेते हैं। ये प्रश्न अगला है कि पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था। पहला हो जाएगा काहिरा में, दूसरा हो जाएगा रियो में, तीसरा हो जाएगा डरबन में और डी हो जाएगा क्योटो में। तो पृथ्वी शिखर सम्मेलन अभी इतना देर से पढ़ रहे हैं, रियो सम्मेलन को पृथ्वी सम्मेलन का नाम दिया गया है। तो यहाँ पर इसका आंसर बी जो होगा वो सही होगा। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा पर्यावरण एवं सतत विकास पर पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन वर्ष उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो ब्राजील में आयोजित किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरण संरक्षण एवं विकास की दिशा में यह महत्वपूर्ण प्रयास था। तो इस तरह से देखिए दोस्तों, तो आपका जो पृथ्वी सम्मेलन से संबंधित चीज़ें दिया गया। अगला जो है आपका दोस्तों वो हो जाएगा रियो प्लस टू सम्मेलन, यानी रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन, यानी रियो जिसको ट्वेंटी वर्ष में सबमिट होता है उसी के बारे में है। तो चलिए इसको भी थोड़ा देख ही लेते हैं। इससे संबंधित प्रश्न है। पहला प्रश्न है कि आमतौर पर समाचार में आने वाले रियो ट्वेंटी सम्मेलन क्या है? ऑप्शन ए कहता है यह धारणीय विकास यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन है। बी कहता है कि यह विश्व व्यापार संगठन की मंत्रिवर्गीय यानी होता है मिनिस्टीरियल बैठक है। सी कहता है कि यह जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल यानी होता है inter governmental panel of climate change का सम्मेलन है। डी कहता है कि यह जैव विविधता पर कन्वेंशन के सदस्य देशों का सम्मेलन है।
तो इसको साफ साफ पता चल रहा है दोस्तों कि समाचार पत्र में जो रियो ट्वेंटी जो सम्मेलन है वो क्या है, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। यह धारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र का एक सम्मेलन है, यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर। तो ये बिल्कुल सही है। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहा गया है दोस्तों कि रियो ट्वेंटी धारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का लघु नाम है। यह सम्मेलन जून 2012 में रियो डी जेनेरियो ब्राजील में संपन्न हुआ था। यह सम्मेलन वर्ष उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में हुई पृथ्वी सम्मेलन की बीसवीं वर्षगांठ पर वर्ष 2002 में जोहान्सबर्ग में आयोजित विश्व सतत विकास सम्मेलन की दसवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में आयोजित किया गया था। तो ये था दोस्तों। तो याद रखिएगा कि पहला जो सम्मेलन हुआ था वो ब्राज़ील में हुआ था, रियो डी जेनेरियो में। इसके बाद देखिए तो जोहान्सबर्ग में बीसवीं वर्षगांठ मनाई गई थी। तो ये टोक्यो शहर जोहान्सबर्ग, तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा क्योंकि प्रश्न यहाँ से हमेशा रहते हैं। चलिए अगला प्रश्न है कि पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव आयोजित हुआ था। ये हो जाएगा ऑप्शन ए 2005 में, बी है 2000 में, सी ऑप्शन होता है उन्नीस सौ निन्यानवे में और डी होता है उन्नीस सौ संतानवे में। तो यहाँ पर देखें तो पृथ्वी सम्मेलन प्लस पाँच आयोजित हुआ था उन्नीस सौ संतानवे में, तो यहाँ पर इसका आंसर डी राइट हो जाएगा। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में विश्व भर के नेता ब्राजील के शहर रियो डी जेनेरियो में पृथ्वी सम्मेलन में एकत्र हुए थे। ठीक पाँच वर्षों के बाद तेईस से सत्ताईस जून उन्नीस सौ संतानवे के मध्य में न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक विश्व बैठक, विशेष बैठक का आयोजन किया, जो रियो प्लस फाइव या पृथ्वी सम्मेलन फाइव के नाम से जाना जाता है। यह बैठक एजेंडा 21 को लागू करने की दिशा में उठाए गए कदमों के मूल्यांकन हेतु बुलाई गई थी। यानी 21 जो एजेंडा दिए गए थे उसके और अच्छे से उनके मूल्यांकन के लिए, मतलब इस दिन में कितना क्या कार्य हुआ उसकी जांच करने के लिए बैठक को बुलाई गई थी। तो याद रखिएगा कि पृथ्वी सम्मेलन फाइव का आयोजन उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था और कहाँ हुआ था दोस्तों, तो न्यूयॉर्क के शहर संयुक्त राष्ट्र महासभा ने बुलाई थी, वहीं पर हुआ था। अगला प्रश्न है कि रियो ट्वेंटी घोषणा पत्र का शीर्षक क्या था? ऑप्शन ए हो जाएगा the future we want, B है the future we seek, C कहता है कि द फ्यूचर वी हैक और डी कहता है द फ्यूचर वी सी और ई कहता है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा रियो ट्वेंटी घोषणा पत्र का शीर्षक था द फ्यूचर वी वांट, यानी कि ए आंसर आपका सही हो जाएगा। ये छत्तीसगढ़ psc में पूछा गया प्रश्न है। चलिए देखते हैं। रियो ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन रियो डी जेनेरियो उन्नीस सौ बानवे के बीस वर्ष पूरे होने के पश्चात किया गया था। वर्ष 2012 में ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में आयोजित हुआ। रियो ट्वेंटी सम्मेलन के घोषणा पत्र का शीर्षक था द फ्यूचर वी वांट था। इस मैसेज में यानी इस मसौदे में जनसंख्या नियंत्रण, गरीबी उन्मूलन, सतत विकास, सामाजिक समानता इत्यादि पहलुओं पर विचार किया गया। चलिए अगला प्रश्न है कि पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ?
ऑप्शन ए हो जाएगा वाशिंगटन में, बी हो जाएगा जनेवा में, और सी हो जाएगा रियो डी जेनेरियो में, और डी हो जाएगा ब्यूनस आयर्स में। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन जो हुआ था वो हुआ था रियो डी जेनेरियो में। तो इसका आंसर सी राइट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। हरित अर्थव्यवस्था पर कार्रवाई के लिए भागीदारी यानी है तो पी ए जी ई जो अपेक्षाकृत हरित एवं अधिक समावेशी अर्थव्यवस्था की ओर देशों के संक्रमण में सहायता देने के लिए संयुक्त राष्ट्र की एक क्रियाविधि है, यह आविर्भूत हुई है। ऑप्शन ए कहता है जोहान्सबर्ग में 2002 के धारणीय विकास के पृथ्वी शिखर सम्मेलन में, बी कहता है कि रियो डी जेनेरियो में 2012 के संसाधरणीय विकास यानी संधारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में, और सी कहता है कि पेरिस में 2015 में जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन में, और डी कहता है कि नई दिल्ली में 2016 के विश्व संधारणीय विकास शिखर सम्मेलन में। तो इस तरह से अगर देखें दोस्तों तो इसका आंसर जो हो जाएगा आपका बी सही हो जाएगा कि रियो डी जेनेरियो 2012 के संधारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में इस चीज़ को रखा गया था कि हरित व्यवस्था पर कार्रवाई के लिए भागीदारी जो अपेक्षाकृत हरित और अधिक समावेशी अर्थव्यवस्था की ओर दिशा में संकेंद्रण में सहायता देने के लिए संयुक्त राष्ट्र की क्रियाविधि विभूति की गई थी। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं तो आपकी क्लियर हो जाएगा। वर्ष 2012 में संयुक्त राष्ट्र सतत विकास सम्मेलन रियो ट्वेंटी का आयोजन रियो डी जेनेरियो ब्राजील में किया गया। इसी सम्मेलन में हरित अर्थव्यवस्था में रुचि रखने वाले देशों को समर्थन प्रदान करने के लिए सरकारों आदि की कार्रवाई का आह्वान किया गया। इसी आह्वान पर संयुक्त राष्ट्र ने प्रत्यक्ष प्रतिक्रिया के फलस्वरूप हरित अर्थव्यवस्था पर कार्रवाई के लिए भागीदारी का सृजन किया। तो इस तरह से है दोस्तों, और आज इतना ही रखते हैं और अगले जो वीडियो बनाएंगे उसमें बनेंगे विभिन्न संगठनों एवं संस्थाओं के बारे में। इसको 10 से 15 वीडियो जाते जाते पूरे पर्यावरण ख़त्म कर देंगे दोस्तों, यानी कि आप लोग का देखें तो 10 वीडियो, 10 से 12 वीडियो में ख़त्म हो जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगला टॉपिक जो होगा विभिन्न संगठन एवं संस्थान, और उसी प्रकार से जो उसके बाद जो टॉपिक होगा पर्यावरण संरक्षण संबंधित विधियाँ। तो एक जो टॉपिक है जो घटना चक्र में जो दिया हुआ है बिल्कुल नया है घटना चक्र, उसको आप पढ़िए, अपडेट रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।